Insurance consultant एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा करियर विकल्प, जिसमें आप काम तो करते ही करते हैं, लेकिन साथ ही साथ आपको हमेशा दिल में एक संतुष्टि भी होती है कि आप लोगों की हेल्प कर रहे हैं। दोस्तों, आपने भी ये नाम ज़रूर सुना होगा, insurance consultant, जिनकी ज़रूरत आजकल हर किसी को पड़ती है। आप कभी भी कोई इंश्योरेंस निकालने के लिए जाएँ, आप एक insurance consultant की एडवाइस ज़रूर लेना चाहेंगे। क्यों? क्योंकि आपको उन पे भरोसा है कि वो आपकी सिचुएशन के हिसाब से आपको सही पैकेज दिलवाएंगे। इंश्योरेंस के आजकल इतने ज़्यादा अलग-अलग पैकेजेस हो चुके हैं कि आप खुद कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस में क्या मिल रहा है, क्या नहीं मिल रहा है, मेरी सिचुएशन के हिसाब से मुझे क्या चाहिए और फिर उस उन पैकेजेस में मुझे क्या मिलेगा। ये बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है और बहुत ज़्यादा समय आपका चला जाता है। एक insurance consultant इन चीज़ों को सिर्फ आपसे बात करके समझ सकता है कि आपको कौन सा पैकेज सूटेबल होगा और उसको एक्सप्लेन भी कर सकता है। तो चलिए इसी बारे में आज बात करते हैं। और insurance consultant अगर आप भी बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सबसे पहले तो insurance consultant kya hota hai दोस्तों, ये वो लोग होते हैं जो इंश्योरेंस रिलेटेड टॉपिक्स के ऊपर आपको एक्सपर्ट एडवाइस दे सकते हैं, प्रॉपर गाइडेंस दे सकते हैं और आपकी मदद कर सकते हैं आपकी सिचुएशन के मुताबिक सही कवरेज चुनने के लिए। जैसे मैंने पहले भी कहा, आज के समय में बहुत सारी अलग-अलग कंपनियां अलग-अलग प्रकार के पैकेज लेती है, पैकेज उनके पास अवेलेबल होते हैं। एक ही कंपनी में अगर आप बोलोगे कि नहीं मुझे ये कंपनी का इंश्योरेंस चाहिए, तो उसके पास भी दस अलग-अलग प्रकार के पैकेजेस होंगे। तो आपकी सिचुएशन के मुताबिक कौन सा सही है वो आपको एक consultant ही बता सकता है, क्योंकि इनका काम ही है कि अपने क्लाइंट की सिचुएशन को जान करके, उनकी आ, समय को जान करके सही चीज़ देना। वैसे इनके काम की बात कर ही रहे हैं तो मैं एक एक करके इनके आपको काम बता देता हूं। अगर आप भी बनना चाहते हैं तो आपको इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहला है सभी प्रकार के पैकेजेस की जानकारी रखना। दोस्तों आजकल कंपटीशन का समय है, एक समय चला गया जब एक दो कंपनियां होती थी और अपने इंश्योरेंस के बारे में वो बताते थे। आज के समय में बहुत सारी जगह है, तो अलग-अलग कंपनियों में आप एज एन insurance consultant काम कर सकते हैं। तो आपको अपनी कंपनी और जो कॉम्पिटिटिव कंपनियां हैं उनके भी पैकेजेस के बारे में जानकारी रखनी होगी, ताकि अगर आपके पास कोई क्लाइंट आता है तो आप उनको अपने पैकेजेस अच्छे से समझा सको। पहली बात कि आप डायरेक्टली किसी को अपने पैकेजेस नहीं समझा रहे हैं, सामने वाला आपको अपनी सिचुएशन बताएगा, वो बताएगा वो पैकेज, वो इंश्योरेंस क्यों लेना चाह रहा है, किसके लिए लेना चाह रहा है, क्या उसकी नीड्स होने वाली हैं, कितने परसेंट रिटर्न होने चाहिए होंगे और सारी चीज़ें। इसके बाद आपके पास अगर वो पूरी लिस्ट है, आपको पता है, सारी जानकारी है कि कौन सा पैकेज सही रहेगा इनके लिए, इनके नीड्स के मुताबिक, तो आप मुंह जुबानी उसको बता सकते हो, वरना आप कागज़ों में भिड़ जाते हो और ढूंढते रह जाते हो। तो पहला काम इनका ये रहता है कि सारी पैकेजेस की जानकारी रहे। और इंसान आज के समय में अगर आता है आपके पास तो बहुत सारा टैली करके आता है घर से, तो वो आपसे बहुत सारे काउंटर क्वेश्चन कर सकता है कि फ़लाँ कंपनी में मिल रहा था, तो आपको बाकी कंपनियों की जानकारी भी रखनी होगी कि बाकी कंपनियों के पैकेजेस में क्या मिल रहा है और हम उनसे कितने आगे हैं। दूसरा काम इनका सबसे ज़रूरी होता है कि क्लाइंट से अच्छे तरीके से बात करना। बहुत बार ऐसे लोग होते हैं जो पूरा एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं और फिर they end up with गलत पैकेज, उन्होंने कुछ गलत ले लिया। तो आपको यहाँ पर कोशिश करनी है कि अपने कम्युनिकेशन का इस्तेमाल करना है कि उनसे सारी चीज़ें निकालें और फिर उसके अकॉर्डिंग उनको सही एक पैकेज आप प्रोवाइड करें। ये तो थी दोस्तों सही पैकेज दिलवाने की बात, लेकिन जब क्लाइंट को ज़रूरत पड़ेगी तो उस समय देखिए, अगर आपने इंश्योरेंस लिया हुआ है, आपके साथ खुदा ना खास्ता कोई हादसा हो जाता है और ऐसे समय पर आपको अगर क्लेम करना रहा तो बहुत सारे अलग अलग नियम, टर्म्स एंड कंडीशंस आ जाती हैं कि ये नहीं मिलेगा, वो नहीं मिलेगा और आप बहुत ज़्यादा परेशान होते हो। ऐसे समय पर एक अच्छा consultant आपको हेल्प करता है जिसने आपको पैकेज दिलवाया था कि भाई कैसे क्लेम करना है, किन किन नॉर्म्स को किस तरीके से पढ़ना है, कितना मिल सकता है, क्या चीज़ें, सारी चीज़ें आपको पहले भी एक्सप्लेन कर सकता है और क्लेम करते समय जितनी भी प्रोसेसिंग है उसको भी हैंडल कर सकता है। आपको उन चीज़ों में पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक insurance consultant के काम में ये भी आता है कि क्लेम में मदद करे, पूरी प्रोसेसिंग में साथ दे। और अगर एक insurance consultant किसी कंपनी में है तो वहाँ पर नए ज्वाइनीज भी आएंगे जो as an insurance consultant join हो रहे हैं, तो उनको हेल्प करना, उनको सिखाना कि कैसे काम करना है, ये भी एक insurance consultant के काम में आता है। अब ये सब करने के लिए किन स्किल्स की ज़रूरत होगी, ये आप समझ ही गए होंगे कि सबसे पहली चीज़ है अच्छा खासा कम्युनिकेशन आपको आना चाहिए। अच्छे खासे से मतलब है कि बहुत अच्छा कम्युनिकेशन आपका होना चाहिए, आप लोगों से बात करके समझ सकें उनकी नीड को, ये ज़रूरी है। दूसरी चीज़ है कि आप प्रॉपर लिसनिंग जानते हो, आपको सुनना भी आना चाहिए। बहुत सारे लोग आप देखेंगे कि कन्वर्सेशन हो रहा होता है और अंत में पता चलता है कि किसी को कुछ भी समझ में नहीं आया, तो आपके अंदर वो एबिलिटी होनी चाहिए कि आप सही से बात कर सकें और सामने वाले की बातों को समझ सकें, सुन सकें और उसके अकॉर्डिंग फैसला ले सकें, आप सही कवरेज उन्हें प्रोवाइड कर सकें। रीचेक की आदत आपकी रहनी चाहिए कि आपको भले ही सारे पैकेजेस अच्छे तरीके से याद हैं, फिर भी आप एक बार रीचेक कर लें कि हाँ क्या इनके लिए सही है। तो ये स्किल्स की ज़रूरत होगी, आपका कम्युनिकेशन ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, आपका लिसनिंग बहुत अच्छा होना चाहिए। इसके अलावा डिग्री होल्डर होना आपको ज़रूरी होगा और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आपके अंदर होनी चाहिए। दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल की ज़रूरत इसलिए क्योंकि बहुत सारे लोग, कई लोग ऐसे भी होते हैं जो परेशानी के समय ही इंश्योरेंस की तरफ ध्यान देते हैं, तो आपके दिमाग में वो बात रहनी चाहिए कि हाँ किस तरीके की प्रॉब्लम है और किस कैसे सॉल्व की जा सकती है, किस सही पैकेज से इनका जो है आधा काम ख़त्म हो जाएगा। तो वो आपको यहाँ पर कोशिश करनी है। ये तो है दोस्तों कि ये इन्हों उनको काम क्या करना है, इनके पास स्किल्स कौन सी होनी चाहिए और क्या होते हैं। लेकिन अब बात आती है कि इनकी सैलरी कितनी होती है। देखिए मैं आपको बताता हूँ कि ज़रूरी नहीं कि आप एक consultant बनने के बाद एक किसी कंपनी में ही काम करें। अगर आप कंपनी में काम करते भी हैं तो आपको इनिशियली दो से तीन लाख का पैकेज लग जाएगा पर एनम का, और समय के साथ साथ ये बीस से पच्चीस लाख रुपए में भी कन्वर्ट होता है। जितना ज़्यादा आप लोगों को कन्वर्ट करेंगे, लोगों को कन्विंस करेंगे, अच्छा इंश्योरेंस पैकेज देंगे, उतना ज़्यादा आपके, आपका जो है कस्टमर क्लाइंट बेस बनते जाएगा और उस हिसाब से आपकी जो है ग्रोथ भी होते चली जाती है। लेकिन आप सेल्फ एम्प्लॉयड consultant भी बन सकते हैं जो लोगों को इस प्रकार से हेल्प करेंगे। बस आपको अपने क्लाइंट्स बनाने होंगे जो कि आप पर भरोसा कर सकें। अगर आपने ऐसे क्लाइंट्स बना लिए तो फिर उनके प्रीमियम में आपका जो इंसेंटिव निकलते जाता है और आप यहाँ पर अनलिमिटेड पैसे कमा सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। तो ये है दोस्तों एक insurance consultant के बारे में सारी बातें। अगर आपके मन में कुछ सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।